Hello everyone, welcome back viewers. कैसे हो आप सब लोग गाइस? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे, खुद को पॉजिटिव और हील ज़रूर कर रहे होंगे। आज मैं आपके लिए Late Night reading थोड़ी देर से लेके ज़रूर आई हूँ, पर मैं आपको उससे पहले रीडिंग स्टार्ट करने से पहले कुछ कहना चाहती हूँ। वो है एक शब्द, लेकिन वो इनफ नहीं है। शब्द है thank you, thank you, thank you, thank you. Enough नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको thank you के अलावा और शायद कुछ और बोलने के लिए मेरे पास शब्द भी नहीं है, क्योंकि आज हमारी वन लाख की जो फैमिली है कंप्लीट हो गई है। वन लाख सब्सक्राइबर हमारे यूट्यूब के ऊपर कंप्लीट हुए हैं। इसमें आप सबका सहयोग रहा, साथ रहा, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का कि आपने मुझमें फेथ बनाए रखा और यहाँ तक हम लोग पहुँच सके हैं। So once again thank you so much आपका साथ, आपके सहयोग के लिए और आपके आशीर्वाद के लिए। आप में से बहुत सारे लोग मुझे बहुत सारे आशीर्वाद देते हैं, उसके लिए thank you so much. बहुत सारे लोग बिना रीडिंग को देखे लाइक कर लेते हैं, उनके ट्रस्ट के लिए thank you so much, thank you. बस इससे अलावा शायद मैं क्या ही कहूँ, मुझे तो कुछ समझ में भी नहीं आ रहा। बस अगेन कहना चाहूँगी thank you. ऐसे ही अपना साथ बनाए रखिएगा, हम आगे भी जाएँगे लाइफ में, लेकिन मैं कभी नहीं चाहूँगी कि आप इसी उलझन में हमेशा फंसे रहे। लाइफ में और भी चीज़ें बहुत होती हैं जिनको लेके हमें चलना होता है, जैसे हमारा करियर, हमारी फैमिली, हमारा लाइफ पर्पस, और भी सारी चीज़ें होती हैं जो हमें देखनी होती हैं। <clears throat> तो मैं आने वाले समय में इन सारे टॉपिक को भी अपने चैनल पे कवर अप करूँगी, ताकि और लोगों को भी बहुत कुछ देखने को मिले और आप हमेशा सिर्फ इन्हीं चीज़ों में ना उलझे रहे। लाइफ में आप भी आगे बढ़े, ये मैं भी चाहूँगी, खुश रहें, ये मैं भी चाहूँगी हमेशा। सो फिर चलिए आज की रीडिंग हम स्टार्ट करते हैं। Late Night thought हम देखेंगे अगेन आपके पर्सन के, देखते हैं क्या कुछ है उनके मन में आपको लेके, क्या फील कर रहे हैं वो। रीडिंग जनरल है, कलेक्टिव है, सभी के लिए कर रही हूँ, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर इस रीडिंग से आपको मिले क्लैरिटी तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को ऐसी और वीडियोस के लिए। चलिए रीडिंग हम स्टार्ट करते हैं। Okay, so let's see. Please universe, please angels, मदद करें, गाइड करें। मेरे व्यूअर जिस व्यक्ति को लेकर रीडिंग देख रहे हैं वो इनके लिए क्या महसूस कर रहे हैं, उनके मन में इनके लिए क्या है। सो प्लीज़ यूनिवर्स मदद करें, प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स गाइड करें। मेरे व्यूअर्स जो इस रीडिंग को देख रहे हैं, इनके पर्सन इनके लिए क्या फील कर रहे हैं, क्या महसूस कर रहे हैं, उनके मन में, उनके दिमाग में इनके लिए क्या चल रहा है, प्लीज़ वो हमें बताएँ, गाइड करें universe angels. Six of sword, five of wands, princess of coin. Wow, ये बहुत अच्छी एनर्जी आई है यहाँ पे। अ, क्या कहना चाहते हैं आपके पर्सन, थोड़ा सा हिंट देती हूँ अभी फिलहाल, बाकी हम रीडिंग में कवर अप करेंगे। वो ये जैसे कि वो आप दोनों के बीच में हो सकता है हाल फिलहाल में कुछ कन्वर्सेशन हुई हो, कोई सिचुएशन हुई हो, कोई ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो गई जिससे आप दोनों का रिश्ते में मन मुटाव या कन्फ्लिक्ट हो सकता है, अंडरस्टैंडिंग में हो, सोच में हो, वो आए हों, ठीक है। तो ये जो कन्फ्लिक्ट है ये कहीं ना कहीं उस व्यक्ति ने भी उस कन्फ्लिक्ट के बाद में, उस सिचुएशन के बाद में कोई एफर्ट्स नहीं लिए, एफर्ट्स नहीं लिए जस्ट बिकॉज कि उस व्यक्ति को मतलब ऐसा फील हुआ कि यार वाई शुड आई, मैं क्यों झुकूं, या फिर मुझे एफर्ट क्यों लेना चाहिए, या फिर कहीं ना कहीं जैसे कहते हैं ना इंसान सेल्फ वर्थ में, सेल्फ इशू, सेल्फ इश्यूज में फंस जाता है, राइट। तो ये चीज़ें व्यूअर्स यहाँ पे नजर आ रही है कि सामने वाला जो व्यक्ति है वो अपने इस कनेक्शन को लेके, आपके कनेक्शन को लेके सेल्फ वर्थ में ना फंस के या सेल्फ इश्यूज में, सेल्फ डाउट में ना फंस के बंदा प्रैक्टिकल होके देख रहा है चीज़ों को, ठीक है, कि यार ये चीज़ें हमें कर लेनी चाहिए थी, ये उसकी गलती थी, ये मेरी गलती थी, मतलब एक्सेप्ट द सिचुएशन, हाँ ये मेरी वजह से भी हुआ है ना। तो सामने वाले का जो point of view somewhere practical हो रहा है, प्रैक्टिकल होना इज ए गुड थिंग, यहाँ पे गुड थिंग है। तो है क्या यहाँ पे व्यूअर्स कि भाई जो आपका पर्सन है, यानी कि उसने ये जो कनेक्शन खराब हुआ या जो सिचुएशन उस समय आप दोनों के बीच में स्टार्ट हुई, आपका जो पर्सन है व्यूअर्स वो इन चीजों को लेके आप एक अंडरस्टैंडिंग में आता हुआ नजर आया, जैसे कि कॉम्प्रोमाइजिंग एनर्जी है उस व्यक्ति के मन में, उसकी फीलिंग चेंज हुई है, उसका आपको लेके पॉइंट ऑफ व्यू चेंज हुआ है, है ना। तो ये एक यहाँ पे इसीलिए देख पा रही हूँ कि गुड थिंग है, इंसान कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में कुछ एक्सेप्ट कर रहा है कि हाँ यार ये गलती मैंने बहुत बुरी करी थी, मैंने उसको ये बोला था, बहुत बुरा बोला था, और उसको वो व्यक्ति एक्सेप्ट भी नहीं कर रहा था, है ना। तो एक्सेप्टेंस यहाँ पर आती हुई नजर आ रही है। और ये व्यक्ति व्यूअर्स आपको लेके ऐसी एनर्जी, एनर्जी में आ गए जहां पर आपके पर्सन एक, एक गिवर की एनर्जी में आ रहे हैं। Wow, this is a good energy also कहूंगी, गिवर की एनर्जी में, गिवर की एनर्जी में आना ही अपने आप में एक ब्लेसिंग्स की तरह मैं ले सकती हूँ आपकी कनेक्शन को लेके, बिकॉज ऐसा नजर आ रहा है व्यूअर्स ये व्यक्ति आपको कुछ मतलब कंजर्वेटिव हो गए थे बहुत ज्यादा, कुछ करना ही नहीं चाह रहे थे, कुछ देना ही नहीं चाह रहे थे, जिसे कह रहे थे कि मुझे, मुझे फिक्र ही नहीं है, मुझे परवाह ही नहीं है उसकी। तो जो व्यक्ति ने व्यूअर्स सबसे ज्यादा अपने ऊपर फोकस किया है, सेल्फ सेंटर्ड रहा है, आपकी परवाह नहीं की है, तो आज वो व्यूअर्स आपकी केयर करता हुआ नजर आ रहा है। वो व्यक्ति जिसे कह रहा है कि यार मुझे फर्क पड़ता है, ठीक है, मुझे फर्क पड़ने लगा है, यानी उस व्यक्ति को आपके होने ना होने से फर्क पड़ रहा है। वो व्यक्ति परेशान होना स्टार्ट हो चुका है। वो व्यक्ति अगर मैं देखूं यहाँ पे आपके बारे में सोचने लगा है एज ए केयर, केयर जिसे कहते हैं केयरिंग नेचर, ऐसी एनर्जी में व्यूअर्स यहाँ पे नजर आ रहा है वो व्यक्ति। तो उसका point of view somewhere is positive, positive way में आपकी तरफ बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। या आपको लेके जैसे आपकी क-, मैं ये बात कह सकती हूँ कि इनको व्यूअर्स इस वक्त ना कहीं ना कहीं आपको बड़ी बड़ी कमी सी महसूस हो रही है, ऐसा यहाँ पे देखा जा सकता है। जैसे ये आपके लिए बहुत कुछ देख रहे हैं, बहुत कुछ प्लान कर रहे हैं, ऐसी एनर्जी में व्यूअर्स यहाँ पे मुझे आपके पर्सन नजर आ रहे हैं। तो मैं इन कार्ड्स को और क्लेरिफाई करूंगी क्योंकि मुझे यहाँ पे जो एनर्जी मिल रही है वो यही दिखा रही है कि आप दोनों के बीच में कन्फ्लिक्ट तो हुए हैं, लेकिन कन्फ्लिक्ट को यहाँ पे कहीं ना कहीं सॉर्ट आउट करने की बात यहाँ पे की जा रही है। ओके व्यूअर्स, यहाँ पे व्यूअर्स एक और एनर्जी जो ये दिखाई दे रही है कि भाई इस व्यक्ति को इस वक्त आपका, आपसे कुछ चाहिए या फिर आपका साथ चाहिए, सपोर्ट चाहिए, जो भी आप कह दो, बट यस इस व्यक्ति को आपसे चाहिए, ठीक है। आपका साथ भी कह सकती हूँ, प्यार भी कह सकती हूँ, आपकी प्रेजेंस भी कह सकती हूँ। दे मिसिंग अ लॉट। कह रहे हैं कि यार सब कुछ है लाइफ में, लाइफ में सब कुछ है, बट ये व्यक्ति नहीं है। इस व्यक्ति का ना होना, इससे बात ना करना बड़ा खल रहा है, राइट। तो ये एनर्जी गाइस मुझे यहाँ पे नजर आ रही है आपके पर्सन जैसे कहते हैं इनकम्प्लीटनेस, या लाइफ में सब कुछ है फिर भी लाइफ इनकम्प्लीट है। क्यों कंप्लीट इनकम्प्लीट है? बिकॉज कि आपके पर्सन एक तो उदास है, उदास किसकी वजह से? वो है आपकी वजह से, ठीक है। तो ये आपसे व्यूअर्स कुछ एक्सपेक्ट, एक्सपेक्टेशन लेके चल रहे हैं। चलिए देख लेते हैं और क्या यहाँ पे है। तो प्लीज यूनिवर्स एंजल्स मुझे बताएं सिक्स ऑफ सोर्ड की एनर्जी यहाँ पे क्यों आई है? सिक्स ऑफ सोर्ड की एनर्जी यहाँ पे क्यों आई है यूनिवर्स? वाओ, नथिंगनेस। कह रहे हैं जैसे इस सिचुएशन में कुछ नहीं रखा या लड़ाई झगड़े में कुछ नहीं रखा। सबसे पहले आपके पर्सन ये कह रहे हैं कि यार लड़ाई झगड़े से कुछ बात नहीं बन रही है, अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे अगर हम लोग अड़े हुए हैं तो उससे कोई बात नहीं बन रही है, उसमें लॉस किसका हो रहा है? दोनों का हो रहा है, दोनों ही लॉस में जा रहे हैं, ठीक है। तो व्यूअर्स आपके पर्सन का जो यहाँ पे पॉइंट ऑफ व्यू नजर आ रहा है वो यही है कि भाई वो अपनी लाइफ में कुछ एक नई तरह से नई दिशा को इस कनेक्शन को देने के बारे में सोच रहे हैं, राइट। अब यहाँ पे जो कन्फ्लिक्ट आता है व्यूअर्स, वो भी कन्फ्लिक्ट आप समझ लो, क्योंकि अगर आपने ये कार्ड देखा तो आपके मन में ये डाउट तो आया ही होगा। कार्ड यहाँ पर यह बताता है कि कहीं ना कहीं इंसान ने मतलब अपनी लाइफ में कुछ ऐसे एक्ट किए हैं जो उसको नहीं करने चाहिए, तो वही गलती वाली बात आ गई। तो वो गलती को वो व्यक्ति मानने को तैयार नहीं था, क्योंकि वो कहीं ना कहीं ये सोच रहा था कि यार ये गलती मेरी कभी पकड़ी नहीं जाएगी या फिर ये कोई गलती नहीं है, क्योंकि उस, उसके हिसाब से कहते हैं ना चोर को कभी अपनी चोरी समझ में नहीं आती, उसको वो उसका काम लगता है। आप ये बात मानोगे नहीं मानोगे, उसके लिए उसका काम है, क्योंकि वो अगर वो वो नहीं करेगा तो वो क्या करेगा, उसके अलावा उसको कुछ आता नहीं है। सेम आपके पर्सन की एनर्जी है, अगर उन्होंने कोई गलती करी है तो उन्होंने उस गलती को कभी स्वीकार नहीं किया, क्योंकि वो उनका कहीं ना कहीं उनके नेचर में था, ठीक है। तो अब आपके पर्सन कह रहे हैं यार ये नेचर रखने से कोई फायदा नहीं हुआ और उल्टा मेरा नुकसान हो गया, मेरी लाइफ में जो अच्छा व्यक्ति आया था या जो अच्छा कनेक्शन मुझे मिला था वो मेरी लाइफ से चला गया। समझ में आ रही है? तो ये कहीं ना कहीं चीजें हैं। सो प्लीज यूनिवर्स मुझे बताएं फाइव ऑफ वैंड्स की एनर्जी यहाँ पे क्यों है, फाइव ऑफ वैंड्स की एनर्जी यहाँ पे क्यों है? हम्म, तो ये व्यूअर्स आपके इस कनेक्शन में चाहते हैं कुछ ऐसा करना जो कहीं ना कहीं इनको कम बैक कर दे, इनकी लाइफ में, आपकी लाइफ में इनको वापस ले आए। तो कहीं ना कहीं व्यूअर्स इस समय जो भी आप दोनों के बीच में चल रहा है ये उस चीज को ब्रेक करना चाहते हैं, उस सिचुएशन को ब्रेक करना चाहते हैं, ये आपके लिए कुछ करना चाहते हैं। तो ऐसी एनर्जी गाइस मुझे यहाँ पे नजर भी आ रही है, ठीक है।
प्रिंसेस ऑफ कॉइन को यहाँ पे यूनिवर्स क्लेरिफाई करें। Princess of coin, okay, projection की एनर्जी आई है तो व्यूअर्स कहीं ना कहीं आपके पर्सन आपके साथ में एक न्यू जैसे कि, अ, जर्नी देख पा रहे हैं, ये कह सकते हैं न्यू जर्नी देख पा रहे हैं, एक, एक ऐसा फ्यूचर आपके साथ में देख पा रहे हैं जो कहीं ना कहीं फुल ऑफ अबंडेंस है, ऐसा भी यहाँ पे नजर आ रहा है। तो है क्या बेसिकली इस व्यक्ति को अब आपके कनेक्शन के अंदर एक वैल्यू नजर आ रही है, एक वैल्यू ऐसी जिसको लेके हम आगे बढ़ सकते हैं, जिसको लेके हम एक नई जर्नी अपनी क्रिएट कर सकते हैं, जिसपे हम अपने फ्यूचर प्लान्स बना सकते हैं, जिसको लेके हम अपनी लाइफ में कुछ सिक्योरिटी महसूस कर सकते हैं। तो यस व्यूअर्स, आपके पर्सन अपनी जो एक इमेज है आपको लेके अपनी जो वो चेंज करना चाहते हैं। दूसरा, वो इस कनेक्शन को एक ब्रॉडर वे में देख रहे हैं। ब्रॉडर वे में जब देखा उन्होंने तो उनको नजर आया कि यार इसी कनेक्शन में उनकी परफेक्शन है, ठीक है, ये भी एनर्जी है यहाँ पे। सो प्लीज यूनिवर्स बताएं फोर ऑफ कॉइन यहाँ पे क्यों आया है। तो भाई गलती तो व्यक्ति जो आपका जो पर्सन है उसने की है व्यूअर्स, और इस व्यक्ति को व्यूअर्स अभी समझ में भी आ गया है कहीं ना कहीं, या तो इन्हें किसी ने समझाया है या इनको वक्त ने समझा दिया है। जैसे कहते हैं ना कर्मा साइकिल भी कुछ होता है, कुछ लोग होते हैं आपकी लाइफ में आते हैं चले जाते हैं, लेकिन ये व्यक्ति व्यूअर्स ऐसा यहाँ पे फील कर रहा है कि यार नहीं, ये आप एक ऐसे व्यक्ति हो जिसको भुलाया नहीं जा सकता, जिससे ओवरकम करना इतना आसान नहीं है, जिसके बिना जीना इतना आसान नहीं है। अगर ये व्यक्ति मेरी लाइफ में हो तो मुझे बहुत कुछ मिल सकता है, ठीक है। तो ये व्यूअर्स यहाँ पे एनर्जी आ रही है कहीं ना कहीं, जैसे कहते हैं ना एकदम माइंड बदल गया हो, कुछ घटना जरूर हुई है व्यूअर्स, इतना मेजर चेंज एकदम से नहीं आ सकता क्योंकि इंसान को ये चीज़ें सबसे पहले समझ में आ गई हैं, जिससे उनकी आई ओपनिंग हो गई है। तो यस, सन के ऊपर एडवेंचर आया, that, that is also good energy जो हम कह सकते हैं कि यार जो सामने वाला पर्सन है आपका वो आपकी तरफ आगे बढ़ रहा है या फिर आपकी तरफ आगे बढ़ना चाहता है, एक न्यू लाइफ आपके कनेक्शन में देखता हुआ ये व्यक्ति नजर आ रहा है। इसको आपकी जो लाइफ है, आप हो, आपका ऑरा है, आपकी ब्यूटी है, सब अट्रैक्ट कर रही है। जैसे कि हनुमान जी को याद है, वो कहानी याद आ रही है, और सूरज कितना अट्रैक्ट कर रहा था अपनी तरफ और वो उनकी तरफ भागे चले गए, भागे चले गए क्योंकि उनको वो चाहिए था। जस्ट लाइक दैट, वैसा ही अट्रैक्शन, वैसा ही पुल है कि इंसान पाने के लिए बेताब है और वो आपसे जुड़ना चाहता है। लेकिन उनको एक चीज़ और भी है इसमें, क्योंकि कहानी मैंने बताई है तो उसमें एक चीज़ और है, उसमें जो पॉइंट क्रिएट होता था वो ये कि इनको डर तो है, आप एक सन की एनर्जी में हो, इनको डर तो है कि आपकी तरफ बढ़ तो रहे हैं आगे, लेकिन कहीं आप इनको जला ना दो अपनी तपिश से, ठीक है। तो यानी आपके अंदर क्रोध है, आपके अंदर मतलब इस व्यक्ति को लेके कहीं ना कहीं एक गुबार सा बैठा हुआ है, आप इस व्यक्ति को लेके इतनी इजीली, अ, कन्विंस हो पाओगे नहीं हो पाओगे, क्योंकि आपकी तरफ बढ़ना चाह रहा है ये व्यक्ति। लेकिन आप एक सन की एनर्जी में हो तो सन की एनर्जी में जो होने वाला ना, सन को पाना इतना आसान नहीं है, हर कोई सन को नहीं पा सकता, लेकिन सन से हर कोई कनेक्ट रहना चाहता है, उसके पास रहना चाहता है, क्योंकि सन के पास जितना होगा वो उतना ही चमकेगा। तो ऐसी आपके पर्सन की यहाँ पे थिंकिंग है कि वो जितना आपके नज़दीक रहेंगे, जितना आपसे जुड़ेंगे, उनकी किस्मत चमकेगी। यानी कहीं ना कहीं वो आपको एक ऐसा सोर्स मान रहे हैं जिससे उनकी किस्मत चमक सकती है, उनको अबंडेंस मिल सकती है, ठीक है। यानी कि क्या उनकी, जब आप उनके लाइफ में थे तो उनके लाइफ में कुछ ना कुछ अच्छा ज़रूर हुआ होगा, ऐसी एनर्जी यहाँ पे है। सो प्लीज़ यूनिवर्स मुझे बताएं टू ऑफ वैंड्स यहाँ पे क्यों आया है।
Two of wands, they think about participation, मतलब ऐसा नजर आ रहा है कि वो आपसे जुड़ना चाहते हैं, आपकी लाइफ का हिस्सा बनना चाहते हैं, आपके साथ में कनेक्ट होना चाहते हैं, वो इस कनेक्शन में आना चाहते हैं, ठीक है। यानी वो ये डिसीजन कहीं ना कहीं व्यूअर्स इस व्यक्ति ने लिया है, या फिर इस तरह से वो आपके साथ में जुड़ना चाहते हैं जिससे उनकी लाइफ स्टेबल हो, ठीक है। तो व्यूअर्स यहाँ पे ये एनर्जी आई है, मैंने बोला था कुछ ना कुछ चेंज आया है इस, इस व्यक्ति की लाइफ में, तो कुछ ऐसा जरूर हुआ जिसने इस व्यक्ति को ये एक्शन लेने पे मजबूर किया है, ठीक है, आपकी तरफ आने पे मजबूर किया है। एस ऑफ वैंड को यहाँ पे देखो, टू ऑफ वैंड के बाद में एस ऑफ वैंड आया है, यानी व्यक्ति ने कहीं ना कहीं ये चीजें लेने के बारे में सोच लिया है, राइट। उन्हें एक चीज को चुन लिया है, एक चुनाव कर लिया है कि हाँ मुझे ये एक्शन लेना है। एक्शन लेना व्यूअर्स रियूनियन का एक्शन लेना है, आपकी तरफ आगे आने का एक्शन लेना है, आपके साथ में पैचअप का, तो नई शुरुआत का, ठीक है। नई शुरुआत पे भी नई शुरुआत आ गई, तो यानी व्यक्ति कहीं ना कहीं यही सोच रहे हैं कि आप और आपके पर्सन के बीच में चीजें मतलब अब एक नई तरीके से शुरू हो, ठीक है। सो किंग ऑफ वैंड्स को यहाँ पे यूनिवर्स क्लैरिफाई करें। King of wands, wow, ace of wand के बाद में किंग ऑफ वैंड आया, किंग ऑफ वैंड के बाद में टोटलिटी की एनर्जी आई है, तो ये रिप्रेजेंट हो रहा है कि ये व्यक्ति कहीं ना कहीं एक चैलेंज के लिए अपने आप को रेडी कर रहे हैं, ये चैलेंज से कम नहीं है, यानी इस तरफ आना भी एक इनके लिए चैलेंज है, ठीक है। यानी कि इनको कोई ना कोई जैसे एनर्जी है, कुछ लोग हो सकते हैं, कुछ बातें अभी भी ऐसी है, ऐसा नजर आ रहा है जो उनको अभी भी ट्रिगर कर रही है, इनको डरा रही है, तो ये चीजें यहाँ पे नजर भी आ रही है। फाइव ऑफ वैंड्स को यहाँ पे फाइव ऑफ सोर्ड को यहाँ पे यूनिवर्स क्लेरिफाई करें। फाइव ऑफ सोर्ड, इतने सारे कार्ड्स नहीं चाहिए यूनिवर्स, प्लीज एक एक करके कार्ड दीजिए। Five of sword, wow, five of sword में फाइव ऑफ आउटसाइडर की एनर्जी आई है। तो व्यूअर जब से आप दोनों के बीच में ये कन्फ्लिक्ट हुआ है, जब से आप दोनों के बीच में ये सिचुएशन क्रिएट हुई है, जब से इस व्यक्ति ने आपको ट्रिगर किया है व्यूअर्स, इस कनेक्शन में आपको हर्ट किया है, तब से ये व्यक्ति कहीं ना कहीं आपको टकटकी लगा के दिख रहे हैं, तब से ही आपकी लाइफ में आने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इनकी हिम्मत नहीं हो रही है कि आपकी लाइफ में आ जाएं, आपसे बात कर लें, क्योंकि इनको पता है इन्होंने आपको कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डाउन फील कराया है, बहुत आपके हार्ट को इन्होंने ब्रेक किया है अपनी बातों से, और इन्होंने उस समय नहीं सोचा। कह रही हूँ ना, चोरी करते हुए इंसान नहीं सोचता कि वो गलत कर रहा है सही कर रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं इस व्यक्ति का जो ईमान है अब यहाँ पे जाग, जागता हुआ नजर आ रहा है। सिक्स ऑफ कॉइन को यहाँ पे यूनिवर्स क्लेरिफाई करें। ओके, तो व्यूअर्स यहाँ पे क्या कर रहे हैं आपके पर्सन, यहाँ पे कहीं ना कहीं जैसे हो सकता है व्यूअर्स इस व्यक्ति के, मैं ये कह सकती हूँ कि भाई अदर भी कनेक्शन रहे होंगे कुछ लोगों के साथ में, कहीं ना कहीं ये इससे भी कनेक्टेड है उससे भी कनेक्टेड है, ऐसा कुछ लोग लिए पॉसिबल है, मैं भी हर एक के लिए नहीं कहूंगी, लेकिन ऐसा नजर आ रहा है कि वो इस तरह के नेचर को यहाँ पे let go करने की बात कर रहे हैं कि यार फोकस करो तो एक ही जगह फोकस करो, दस जगह अगर हाथ फैला के रखोगे तो बात नहीं बनेगी, राइट। तो कहीं ना कहीं व्यूअर्स ऐसी एनर्जी यहाँ पे मिल रही है। अब एक और मैसेज इसके साथ में कनेक्ट होता वो भी आप सुन लो कि इस व्यक्ति को कहीं ना कहीं बहुत जगह से इनको let go किया गया है, बहुत जगह से। जैसे कहते हैं ना इंसान, अगर हम एक बात कहते हैं एक भगवान को पकड़ लो, उसको पकड़ के चलोगे ना तो वो आपको आपकी नैया पार करा देगा। अगर <laughs> दस जगह हाथ फैलाओगे तो पता नहीं कौन सुनेगा कौन ना सुनेगा, एक के ऊपर एक डालते रहेंगे कि यार वो कर देगा, वो कर देगा, वो कर देगा, मैं क्यों करूं। तो वही इनके साथ में भी हुआ है व्यूअर्स कि इन्होंने बहुत जगह अपने अपने आप को फैला के रखा हुआ था, लेकिन हर जगह से इनको कहीं ना कहीं एनर्जी मिली है रिजेक्शन की, जैसे हर जगह से ये कहीं ना कहीं बिखरे हुए से नजर आ रहे हैं और आपके पास में इसलिए कहीं ना कहीं आके सिमटना चाहते हैं। इस तरह की एनर्जीज नजर आ रही है, जैसे कि इनकी बहुत जगह से इनकी उम्मीदें खत्म हो चुकी हैं, लेकिन आपसे उम्मीद इस व्यक्ति की कहीं ना कहीं है कि आप एकमात्र ऐसा सोर्स हो जो इनको इनकी लाइफ में वो दे सकता है जो इनकी लाइफ में इनको अब तक नहीं मिला है, ठीक है। तो ये व्यूअर्स राइट नाउ की एनर्जीज आपके पर्सन की तरफ से आ रही है। चलिए कुछ देखते हैं आपके लिए आपके पर्सन की तरफ से love messages. So please universe angels मुझे बताएं मेरे व्यूअर्स के लिए इनके पार्टनर इनको क्या संदेश अपने आज रात देना चाहते हैं। प्लीज यूनिवर्स एंजल्स हेल्प करें। I can never forget you, आपको कभी भूल नहीं सकते। आपके पर्सन कह रहे हैं कि तुम्हें भूल पाना मुमकिन नहीं, तो याद ना आए ऐसा कोई दिन नहीं। तो यस, आपके पर्सन आपको बहुत याद कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं इनको आपकी कितनी ज़रूरत है। फैमिली प्रेशर आपके पर्सन के ऊपर, वो आपके पास में आना चाहते हैं, आपसे जुड़ना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ लोगों की लाइफ में हो सकता है व्यूअर्स की ये आना तो चाहते हैं, ठीक है, तो इनको बस फैमिली का बहुत ज़्यादा प्रेशर इस समय झेलना पड़ रहा है। तो इनके लिए कहीं ना कहीं हो सकता है आप भी रेडी हो, ये भी आपकी तरफ आना चाहते हैं, लेकिन क्या है कि फैमिली इन्फ्लुएंसेस हो सकता है जो इस व्यक्ति को कहीं ना कहीं आपकी तरफ आने से रोक रहा है। चांस तो आपके पर्सन नो डाउट लेना चाहते हैं, कोशिश भी कर रहे हैं, ठीक है। ये एनर्जी मैंने देखी थी यहाँ पे, मैंने आपको बताई हुई थी कि भाई देखो king of sword, king of wands पे एनर्जी आई है, तो ये व्यक्ति आपकी तरफ आना चाहते हैं, लेकिन कोई इनको पीछे की तरफ पुश कर रहा है, पीछे की तरफ खींच रहा है, ये ऐसी एनर्जी है यहाँ पे। I am coming with a offer you can't और you can't refuse, तो आप उनके ऑफर को रिफ्यूज ना करें, किसी ऐसे ऑफर के साथ में आपके पर्सन आपकी लाइफ में कम बैक करना चाहते हैं। I treated you badly, I am sorry, आपके पर्सन ने आपको बुरी तरह से ट्रीट किया है और वो उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था, ये हमने रीडिंग में भी देखा था, तो वो चीज़ें आपके पर्सन यहाँ पे बोल भी रहे हैं। I am crazy, I feel your presence everywhere, आपको हर जगह वो फील कर पा रहे हैं, मिस कर रहे हैं, आपसे जुड़ना चाहते हैं, पार्ट ऑफ योर लाइफ बनना चाहते हैं। आपके पर्सन कह रहे हैं कि भाई मेरे पास में कोई और ऑप्शन नहीं था, दैट्स वाई मैंने तुम्हें चुना नहीं अपनी लाइफ में। ये चीज़ें आपके पर्सन की तरफ से नजर आ रही हैं, ठीक है। And you loved money more than me, आप उनको प्यार करते हो अब इस वक्त मनी को ज़्यादा उनको कम, उनको ऐसा लगता है। वी आर इनकम्पैटिबल, हाँ, आप और आपके पर्सन के बीच में इस समय बहुत कुछ ऐसा है, वी आर नहीं we were, we were incompatible, यानी कि आप और आपके पर्सन मतलब in the past, in the recent past एक दूसरे के लिए इनकम्पैटिबल मैच रहे हैं, यानी कुछ ना कुछ आप लोगों के बीच में प्रॉब्लम हो सकती है, जिस वजह से फैमिली इश्यूज भी क्रिएट होते हैं, ठीक है।
तो ये है Viewers reading. अगर आपसे रीडिंग रेजोनेट हुई है तो क्लेम करें, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। और आखिर में आपके लिए यहाँ पे मैं देखूंगी angelic message. Okay, so please universe angels मेरे Viewers के लिए इस कनेक्शन को लेके आप इन्हें गाइडेंस दें। मेरे Viewers के लिए आपकी क्या गाइडेंस है? मेरे Viewers के लिए इस कनेक्शन को लेके आपकी क्या गाइडेंस है divine angel? Yes, wow, first card ही यस का है। Please tell us why. Recovery, recovery होगी आपकी लाइफ में, इसीलिए यस आया, यानी आपके कनेक्शन में रिकवरी की एनर्जी बहुत ज़्यादा इस समय हाई है, तो क्लेम करें। अ, कहीं ना कहीं Viewers यहाँ पे अभी कहीं ना कहीं ये बोला जा रहा है recovery is on the way, recovery चल रही है आपकी, लेकिन not, not the right time, यानी कि हर एक की लाइफ में जैसे जैसे समय आता जाएगा आपके कनेक्शन की रिकवरी होती जाएगी। पहले मैं इस चीज़ को देख लूंगी, नॉट द राइट टाइम किस चीज़ के लिए आया। दो कार्ड और देखेंगे, there is something better and year from now. Okay, तो Viewers यहाँ पे ये बोला जा रहा है आपके लिए कि अभी में भी हो सकता कुछ लोगों के लिए और राइट टाइम नहीं है आपके लिए इस कनेक्शन को लेके कि रिकवरी एकदम से हो जाए, ठीक है। जिनकी रिकवरी पॉसिबल है, देखो यहाँ पे यूनिवर्स का कितना बड़ा संदेश है आपके लिए, जिनकी रिकवरी पॉसिबल है कनेक्शन में, डेफिनेटली आपकी रिकवरी हो जाएगी और आपको ये कनेक्शन वापस मिल जाएगा। लेकिन जिन लोगों के लिए रिकवरी पॉसिबल नहीं है इस कनेक्शन के अंदर, राइट, तो आप ये समझिए कि आपकी रिकवरी चालू है। यहाँ पे रिकवरी कहाँ चालू, रिकवरी तो हो रही है, रिकवरी कुछ लोगों की कनेक्शन में हो रही है, कुछ लोगों की खुद के सेल्फ में हो रही है। तो सेल्फ में अगर रिकवरी आप महसूस कर रहे हैं, आप पहले से बेहतर महसूस कर रहे हैं, अपने आप को हील महसूस कर रहे हैं, अपने आप को मेंटली स्टेबल महसूस कर रहे हैं, तो यानी कहीं ना कहीं यूनिवर्स आपका जो रुख है, जो रुझान है, दूसरी तरफ मोड़ने की कोशिश कर रहा है, सो that आपके आने वाले फ्यूचर में जो आपके लिए बेहतर है वो आपको मिल सके, ताकि आपका फोकस दूसरी जगह भी जाए। तो यूनिवर्स कहीं ना कहीं ये चीज़ें प्लान करते हुए आप लोगों के लिए नजर आ रहे हैं। ऑलराइट, तो आपको आई थिंक सो ये मैसेज क्लियरली समझ में आ चुका होगा कि आपके लाइफ में एक्चुअल में अगर देखा जाए रिकवरी चालू है, रिकवरी सब लोगों की लाइफ में चालू है, माता रानी सबके ऊपर कृपा अपनी बना रही है, लेकिन वही है, वो रिकवरी किस तरीके से होगी ये यूनिवर्स ही जानता है, राइट। तो ये Viewers reading आपके लिए, अगर आपसे रीडिंग रेजोनेट हुई है तो क्लेम करें, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। पर्सनल रीडिंग अगर आप चाहते हैं तो बुक करवा सकते हैं। ये थी रीडिंग आपकी। Bye bye, take care.